वसंत पंचमी पूजा विधि। माघ माह की शुक्ल पंचमी को वसंत पंचमी मनाई जाती है। देवी भागवत के अनुसार देवी सरस्वती की पूजा सर्वप्रथम भगवान श्री कृष्ण ने की थी। इस दिन भगवान विष्णु और सरस्वती की पूजा की जाती है। माँ सरस्वती विद्या की देवी मानी गई है, इसलिए विद्यार्थियों और शिक्षार्थियों के लिए यह दिन विशेष माना जाता है और सरस्वती पूजन बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। जो लोग बसंत पंचमी मनाते हैं वह इस दिन पीले रंग के मीठे चावल अवश्य बनाते हैं। भगवान को पीले वस्त्र भी पहनाए जाते हैं। एक मान्यता के अनुसार स्त्रियां अपने हाथ से पति को इस दिन भोजन कराए तो पति का कष्ट दूर होता है और उसकी उम्र भी बढ़ जाती है। वसंत पंचमी अथवा सरस्वती व्रत विधि। इस दिन माँ सरस्वती की पूजा करनी चाहिए। प्रातःकाल समस्त दैनिक कार्यों से निवृत्त होने के पश्चात माँ भगवती सरस्वती की आराधना का प्रण लेना चाहिए। इसके बाद दिन के समय यानी पूर्वा काल में स्नान आदि के बाद भगवान गणेश जी का ध्यान करना चाहिए। सगत पुराण के अनुसार सफ़ेद पुष्प, चंदन, श्वेत वस्त्रादि देवी सरस्वती जी की पूजा करनी चाहिए। पूजा के उपरांत देवी को दंडवत प्रणाम करना चाहिए। सरस्वती जी की पूजा के लिए अष्टाक्षर मूल मंत्र श्रीम ह्रीं सरस्वते स्वाहा परम श्रेष्ठम और उपयोगी है। देवी सरस्वती की पूजा में श्वेत वर्ण का अहम स्थान होता है। इनको चढ़ाने वाले नैवेद्य व वस्त्र अधिकतर श्वेत वर्ण के ही होने चाहिए। मान्यता है कि ज्ञान की देवी श्री सरस्वती जी की आराधना करने से ज्ञान की प्राप्ति होती है। सरस्वती जी की पूजा में निम्न प्रार्थना का प्रयोग होता है। या कुंद दे दूतु पाश रा हारध्वला या शुभ्र वस्त्रावृत्या वीणावर दंड मणिदत्त करा या श्वेत पशास्तना या ब्रह्मच्युत शंकर प्रभृति देवे सदा वंदिता या सा मामं पातु सरस्वती भगवती निशय शेष जाड्यापहा। जो विद्या की देवी सरस्वती कुंद के फूल, चंद्रमा, हिमराशि और मोती के हार की तरह धवल वर्ण की और श्वेत वस्त्र धारण करती है, जिनके हाथ में वीणा दंडक शोभाशयमान है, जिनके जिन्होंने श्वेत कमलों पर आसन ग्रहण किया है तथा ब्रह्मा, विष्णु एवं शंकर आदि देवताओं द्वारा जो सदा पूजित है, वही संपूर्ण जड़ता और अज्ञान को दूर कर देने वाली माँ सरस्वती हमारी रक्षा करें।
शुक्लाम ब्रह्मविचार सार पर मामा धाम जगद्वापनी वीणा पुस्तक धारिणी धारिणीम भयदाम जाड़ अंधकारा पहामस्ते सफ टीका मालिकाम विद्वतीम प्रसादसने संसिद्धा नम वंदे ताम परेश परमेश्वरीम भगवतीम बुद्धि प्रदाम शारदाम। शुक्ल वाणी वाली संपूर्ण चराचर जगत में व्याप्त आदि शक्ति परम ब्रह्म विषय के किए गए विचार एवं चिंतन के सार रूप परम उत्कर्ष को धारण करने वाली, सभी भयों से भय देने वाली, अज्ञान के अंधेरे को मिटाने वाली, हाथों में वीणा, पुस्तक और स्फटिक की माला धारण करने वाली और पदासन पर विराजमान बुद्धि प्रदान करने वाली सर्वोच्च ऐश्वर्य से अलंकृत भगवती शारदा सरस्वती देवी की मैं वंदना करता हूँ। वसंत पंचमी कथा। सृष्टि के प्रारंभिक काल में भगवान विष्णु की आज्ञा से ब्रह्मा ने जीवों, खास तौर पर मनुष्य योनि की रचना की। अपनी इस रचना से वे संतुष्ट नहीं थे। उन्हें लगता था कि कुछ कमी रह गई है, जिसके कारण चारों ओर मौन छाया रहता है। विष्णु से अनुमति लेकर ब्राह्मण ने ब्रह्मा ने अपने कमंडल से जल छिड़का। पृथ्वी पर जल कण बिखरते ही उसमें कंपन होने लगा। इसके बाद वृक्षों के बीच से एक अद्भुत शक्ति का प्रागट्य हुआ। यह प्रागट्य एक चतुर्भुजी सुंदर स्त्री का था, जिसके एक हाथ में वीणा तथा दूसरे हाथ वर मुद्रा में था। अन्य दोनों हाथों में पुस्तक व माला थी। ब्रह्मा ने देवी से वीणा बजाने का अनुरोध किया। जैसे ही देवी ने वीणा का मधुर नाद किया, संसार के समस्त जीव जंतुओं को वाणी प्राप्त हो गई। जलधारा में कोलाहल व्याप्त हो गया। पवन चलने से सरसराहट होने लगी। तब ब्रह्मा ने उस देवी को वीणा की देवी सरस्वती कहा। सरस्वती को बागेश्वरी, भगवती, शारदा, वीणा वादनी, वाग्देवी सहित अनेक नामों से पूजा जाता है। ये विद्या और बुद्धि प्रदाता है। संगीत की उत्पत्ति करने के कारण ये संगीत की देवी भी है। वसंत पंचमी के दिन को माता सरस्वती के जन्मोत्सव के रूप में भी मनाते हैं। ऋग्वेद में भगवती सरस्वती का वर्णन करते हुए कहा गया है, प्रणो देवी सरस्वती वाज्ये बिभव जीनीवती धीनाम धीनाम धीनामणि त्रियवट्टु, अर्थात ये परम चेतना है। सरस्वती के रूप में ये हमारी बुद्धि, प्रज्ञा मनोवृत्तियों की समीक्षा है। हम में जो आचार और मेघा है उसका आधार भगवती सरस्वती ही है। इनकी समृद्धि और स्वरूप का वैभव अद्भुत है। पुराणों के अनुसार भगवान विष्णु ने श्री कृष्ण अवतार के रूप में सरस्वती से खुश होकर उन्हें वरदान दिया था कि वसंत पंचमी के दिन तुम्हारी भी आराधना की जाएगी और यूं भारत के कई हिस्सों में वसंत पंचमी के दिन विद्या की देवी सरस्वती की भी पूजा होने लगी, जो कि आज तक जारी है। पतंगबाजी का वसंत से कोई सीधा संबंध नहीं है, लेकिन पतंग उड़ाने का रिवाज हजारों साल पहले चीन में शुरू हुआ और फिर कोरिया और जापान के रास्ते होता हुआ भारत पहुंचा। वसंत पंचमी पर्व का पौराणिक महत्व। इसके साथ ही यह पर्व हमें अतीत के अनेक प्रेरक घटनाओं की भी याद दिलाता है। सर्वप्रथम तो यह हमें त्रेता युग से जोड़ती है। रावण द्वारा सीता के हरण के बाद श्री राम उसकी खोज में दक्षिण की ओर बढ़े, जिसमें जिन स्थानों पर वे गए उनमें दंडकारण्य भी था। यहाँ शबरी नाम की भीलनी रहती थी। जब राम उसकी कुटिया में पधारे तो वह सुध बुध खो बैठी और चख चख कर मीठे बेर राम जी को खिलाने लगी। प्रेम में पके झूठे बेरों वाली इस घटना को राम कथा के सभी गायकों ने अपने अपने ढंग से प्रस्तुत किया। दंडकारण्य का वह क्षेत्र इन दिनों गुजरात और मध्य प्रदेश में फैला है। गुजरात के डांग जिले में वह स्थान है जहां शबरी माँ का आश्रम था। वसंत पंचमी के दिन ही श्री रामचंद्र जी वहां आए थे। उस क्षेत्र के वनवासी आज भी एक शिला को पूजते हैं जिसके बारे में उनकी श्रद्धा है कि श्री राम आकर यहाँ बैठे थे। वहाँ शबरी माता का मंदिर भी है। पौराणिक कथा के अनुसार वसंत पंचमी माँ सरस्वती के आविर्भाव व विजय का दिन है। वाल्मीकि रामायण में उल्लेख है कि सरस्वती ने अपने चातुर्य से देवताओं को कुंभकर्ण से बचाया था। देवी वरदान प्राप्त करने के लिए राक्षस राज कुंभकर्ण ने करीब दस हजार वर्षों तक तपस्या की। जब ब्रह्मा प्रसन्न हुए और वरदान के लिए आए तो सभी देव विचलित हो उठे। सभी ने कहा, यह राक्षस योनि में है और वरदान प्राप्त होने के बाद उन्नत व संहारक हो जाएगा। वरदान मांगते समय सरस्वती कुंभकर्ण की जीवा पर विराजमान हो गई और कुंभकर्ण यह वर मांग रहा था कि स्वपन वर्षा व्यन कानी देव देव ममा ममापी सनम, यानी मैं कई वर्षों तक सोता रहूं, यही मेरी इच्छा है।
वसंत पंचमी पर्व का ऐतिहासिक महत्व। वसंत पंचमी का दिन हमें पृथ्वीराज चौहान की भी याद दिलाता है। उन्होंने विदेशी हमलावर मोहम्मद गोरी को 16 बार पराजित किया, उदारता दिखाते हुए हर बार जीवित छोड़ दिया। पर जब सत्रहवीं बार वे पराजित हुए तो मोहम्मद गोरी ने उन्हें नहीं छोड़ा। वह उनके साथ अफगानिस्तान ले गया और उनकी आंखें फोड़ दी। इसके बाद की घटना तो जगत प्रसिद्ध है। गोरी ने मृत्युदंड देने से पूर्व उनके शब्द भेदी बाण का कमाल देखना चाहा। पृथ्वीराज के साथ कवि चंदरबई दाई के परामर्श पर गोरी ने ऊंचे स्थान पर बैठकर तवे पे चोट मारकर संकेत किया। तभी चंदरबई दाई ने पृथ्वीराज को संदेश दिया। चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चूको चौहान। पृथ्वीराज चौहान ने इस बार भूल नहीं की। उन्होंने तव तवे पे हुई चोट और चंदरबरदाई के संकेत के अनुसार लगाकर जो बाण मारा वह गोरी के सीने में जा धंसा। इसके बाद चंदरबरदाई और पृथ्वीराज ने भी एक दूसरे के पेट में चूरा छुरा भोंक कर आत्म बलिदान दे दिया। यह घटना भी वसंत पंचमी वाले दिन की ही हुई थी। वसंत पंचमी का लोहार निवासी वीर हकीकत से भी गहरा संबंध है। एक दिन जब मुल्ला जी किसी काम से विद्यालय छोड़कर चले गए तो सब बच्चे खेलने लगे, पर वह वहां पढ़ता रहा। जब अन्य बच्चों ने उसे छेड़ा तो दुर्गा माँ की सौगंध दी। मुस्लिम बालकों ने दुर्गा माँ की हंसी उड़ाई। हकीकत में कहा कि यदि मैं तुम्हारी बीवी फातिमा के बारे में कुछ कहूँ तो तुम्हें कैसा लगेगा। बस फिर क्या था, मुल्ला के आते ही उन शरारती छात्रों ने शिकायत कर दी कि इसने बीवी फातिमा को गाली दी है। फिर तो बात बढ़ते हुए काजी तक जा पहुंची। मुस्लिम शासन में वही निर्णय हुआ जिसकी अपेक्षा थी। आदेश हो गया कि या तो हकीकत मुसलमान बन जाए, अन्यथा उसे मृत्युदंड दिया जाएगा। हकीकत ने यह स्वीकार नहीं किया। परिमाण परि परिमाणमतः उसे तलवार के घाट उतारने का फरमान जारी हो गया। कहते हैं उसके भोले मुख को देखकर जल्लाद के हाथ से तलवार गिर गई। हकीकत ने तलवार उसके हाथ में दी और कहा कि जब मैं बच्चा होकर अपने धर्म का पालन कर रहा हूँ तो तुम बड़े होकर अपने धर्म से क्यों विमुख हो रहे हो। इस पर जल्लाद ने दिल मजबूत कर तलवार चला दी, पर उस वीर का शीर धरती पर नहीं गिरा, वह आकाश मार्ग से सीधा स्वर्ग चला गया। यह घटना वसंत पंचमी को ही हुई थी। पाकिस्तान यद्यपि मुस्लिम देश है, पर हकीकत के आकाशगामी शीश की याद में वहाँ वसंत पंचमी पर पतंगें उड़ाई जाती है। हकीकत लोहार का निवासी था, अतः पतंगबाजी का सर्वाधिक जोर लोहार में रहता है।
वसंत पंचमी हमें गुरु राम सिंह कूका की भी याद दिलाती है। उनका जन्म 1816 ईस्वी में वसंत पंचमी पर लुधियाना के भैनी ग्राम में हुआ था। कुछ समय वे रंजीत सिंह की सेना में रहे, फिर घर आकर खेतीबाड़ी में लग गए। पर आध्यात्मिक प्रवृत्ति होने के कारण इनके प्रवचन सुनने लोग आने लगे। धीरे धीरे इनके शिष्यों का एक अलग पंथ ही बन गया, जो कूका पंथ कहलाया। गुरु राम सिंह गोरक्षा, स्वदेशी, नारी उद्धार, अंतर्जातीय विवाह, सामूहिक विवाह आदि पर बहुत जोर देते थे। उन्होंने भी सर्वप्रथम अंग्रेजी शासन का बहिष्कार कर अपनी स्वतंत्र डाक और प्रशासन व्यवस्था चलाई थी। प्रतिवर्ष मकर संक्रांति पर भैनी गांव में मेला लगता था। 1872 में मेले में आते समय उन्हें एक शिष्य को मुसलमानों ने घेर लिया। उन्होंने उसे पीटा और गोवध कर उसके मुंह में गोमांस ठूस दिया। यह सुनकर गुरु राम सिंह के शिष्य भड़क गए। उन्होंने उस गांव पर हमला बोल दिया, पर दूसरी ओर से अंग्रेज सेना आ गई, अतः युद्ध का पासा पलट गया। इस संघर्ष में अनेक कूका वीर शहीद हुए और सिक्स और अड़सठ पकड़े गए। इनमें से पचास को सत्रह जनवरी अठारह सौ बहत्तर को मलेरकोटला में तोप के सामने खड़ा कर उड़ा दिया गया। शेष अठारह को अगले दिन फांसी दी गई। दो दिन बाद गुरु राम सिंह को भी पकड़कर बर्मा की मांडेले जेल में भेज दिया गया। चौदह साल तक वह कठोर अत्याचार सहकर अठारह सौ पिचासी ईस्वी में उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया। वसंत पंचमी हिंदी साहित्य की अमर विभूति महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जमन जन्म दिवस भी है। निराला जी के मन में निर्धनों के प्रति अपार प्रेम और पीड़ा थी। वे अपने पैसे और वस्त्र खुले मन से निर्धनों को दे डालते थे। इस कारण लोग उन्हें महाप्राण कहते थे। वसंत पंचमी पर्व का महत्व। वसंत ऋतु आते ही प्रकृति का कण कण खिल उठता है। मानव तो क्या पशु पक्षी तक उल्लास से भर जाते हैं। हर दिन नई उमंग से सूर्योदय होता है और नई चेतना प्रदान कर अगले दिन फिर आने का आश्वासन देकर चला जाता है। यूँ तो माघ का पूरा मास ही उत्साह देने वाला है, पर वसंत पंचमी माघ शुक्ल पक्ष पंचमी का पर्व भारतीय जनजीवन को अनेक तरह से प्रभावित करता है। वसंत पंचमी उत्सव भारत के पूर्वी क्षेत्र में बड़े उत्साह से मनाया जाता है। प्राचीन काल से इसे ज्ञान और कला की देवी माँ सरस्वती का जन्म दिवस माना जाता है। मुख्यतः पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, मध्य भारत, बिहार एवं पंजाब पंजाब प्रांत में मनाई जाती है।
पश्चिम बंगाल में बसंत पंचमी पर्व का महत्व अधिक देखने मिलता है। यहाँ संगीत कला तो बहुत अधिक पूजा जाता है, इसीलिए वसंत पंचमी पर कई बड़े बड़े आयोजक किए जाते हैं, जिनमें भजन, नृत्य आदि होते हैं। कामदेव और देवी रति की पौराणिक कथा का भी महत्व वसंत पंचमी से जुड़ा हुआ है, इसलिए इस दिन कई रासलीला उत्सव भी किए जाते हैं। यह प्रथा पंजाब प्रांत की है, जिसे महाराणा रणजीत सिंह ने शुरू किया था। इस दिन बच्चे दिन भर रंग बिरंगी पतंगे उड़ाते हैं और कई स्थानों पर प्रतियोगिता के रूप में भी पतंगबाजी की जाती है। वसंत पंचमी पर गुजरात प्रांत में गरबा करके माँ सरस्वती का पूजन किया जाता है। यह खासकर किसान भाई मनाते हैं। यह समय खेत खलियान के लिए बहुत उपयुक्त माना जाता है। इस समय खेतों में पीली सरसों लहराती है। किसान भाई भी फसल के आने की खुशी में यह त्यौहार मनाते हैं। बड़े पैमाने पर पूरे देश में सरस्वती पूजा अर्चना एवं दान का आयोजन किया जाता है। इस दिन को संगीत एवं विद्या को समर्पित किया गया है। माँ सरस्वती सुर एवं विद्या की जननी कही जाती है, इसलिए इस दिन वाघ यंत्रों एवं पुस्तकों का भी पूजन किया जाता है। जो शिक्षाविद भारत और भारतीयता से प्रेम करते हैं, वे इस दिन माँ शारदे की पूजा कर उनसे और अधिक ज्ञानवान होने की प्रार्थना करते हैं। कलाकारों का तो कहना ही क्या है, जो महत्व सैनिकों के लिए अपने शस्त्रों और विजयादशमी का है, जो विद्वानों के लिए अपनी पुस्तकों और व्यास पूर्णिमा का है, जो व्यापारियों के लिए अपने तराजों, बाट, बही खातों और दीपावली का है, वही महत्व कलाकारों के लिए वसंत पंचमी का है। चाहे वे कवि हो या लेखक, गायक हो या वादक, नाटककार हो या नृत्यकार, सब दिन का प्रारंभ अपने उपकरणों की पूजा और माँ सरस्वती की वंदना से करते हैं। इस दिन दान का भी बहुत महत्व है। वसंत पंचमी के समय अन्नदान, वस्त्रदान का महत्व होता है। आजकल सरस्वती जयंती को ध्यान में रखते हुए गरीब बच्चों की शिक्षा के लिए दान दिया जाता है। इस दान का स्वरूप धन अथवा अध्ययन में काम आने वाली वस्तुएं जैसे किताबें, कॉपी, पेन आदि होता है। वसंत के उत्सवों में कई स्थानों पर मेला लगता है। पवित्र नदियों के तट, तीर्थ स्थानों एवं पवित्र स्थानों पर यह मेला लगता है, जहां देश भर के भक्तजन एक एक इकट्ठित होते हैं। यह पहला ऐसा त्यौहार है जिसे मुस्लिम इतिहास में भी मनाया जाता रहा है। अमीर खुशको अमीर खुसरो जो कि सूफी संत थे, उनकी रचनाओं में वसंत की झलक मिलती है।
वसंत ऋतु में पवित्र स्थानों, तीर्थ स्थानों के दर्शन का महत्व होता है। साथ ही पवित्र नदियों पर स्नान का महत्व होता है। प्रयाग त्रिवेणी संगम पर भी भक्तजन स्नान के लिए जाते हैं। इस दिन से वसंत ऋतु का आरंभ होता है। प्राकृतिक रूप में भी बदलाव महसूस होता है। इस दिन पतझड़ का मौसम खत्म होकर हरियाली का प्रारंभ होता है। अंग्रेजी पंचांग के अनुसार यह दिवस फरवरी माह में मनाया जाता है। वसंत पंचमी ऋतु कविता। आई रे आई ऋतुराज है आई, आई रे आई ऋतुराज है आई, चारों ओर वसंत बहार है छाई, चारों ओर वसंत बहार है छाई। कोयल की कूकू फैली है बाग में, कोयल की कूकू फैली है बाग में, पतझड़ बीता बहार छाई है बाग में, पतझड़ बीता बहारे छाई है बाग में। आई रे आई ऋतुराज है आई, चारों ओर वसंत बहार है छाई। भीनी भीनी सी ठंडक लगती है सुहानी, भीनी भीनी सी ठंडक लगती है सुहानी, खेतों में लहराती सरसों और मक्का की बाली, खेतों में लहराती सरसों मक्का की बाली। आई रे आई ऋतुराज है आई, चारों ओर वसंत बहार है छाई। हर तरफ है सुर संगीत का वादन, हर तरफ है सुर संगीत का वादन, माता सरस्वती का संगीत में अभिवादन, माता सरस्वती का संगीत में अभिवादन। आई रे आई ऋतुराज है आई, चारों ओर वसंत बहार है छाई। ऐसी है वसंत ऋतु की सौगात, ऐसी है वसंत ऋतु की सौगात, सजी है धरती पर सुहावनी बारात, सजी है धरती पर सुहावनी बारात। आई रे आई ऋतुराज है आई, चारों ओर वसंत बहार है छाई।